इसीलिए परिवर्तन नहीं हो रहा है। परिवर्तन लाने का नाम सत्संग को अंदर बिठाना है। तीर्थ में जाना नहीं, और तीर्थ में जाने के बाद तीर्थ की मर्यादा को अंदर बिठाना है। हमारी जो लड़ाई है व्यक्ति विशेष से नहीं है, व्यक्ति के सिद्धांत की लड़ाई है। किसकी लड़ाई है? हमारा विरोध व्यक्ति का नहीं है, व्यक्ति की सोच का विरोध है। हमारा मंदिरों का विरोध नहीं है, मंदिर में जो मान मर्यादा का पालन नहीं है उसका, ठीक है ना। और जब हमारे जीवन में मान मर्यादा नहीं होगी तो याद रखना कोई व्यक्ति तरक्की नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता? तरक्की नहीं कर सकता है। मान और मर्यादा को हमें जीवन में पालन करना चाहिए। क्या करना चाहिए? एक बात याद रखना, हमें मान और मर्यादा, मर्यादा के बाद ही हमें मान मिलता है। क्या मिलता है? क्या मिलता है? पहले क्या करना है? मर्यादा। हम क्या चाहते हैं? मान मिल जाए, मर्यादा का पालन न करें। सम्मान के एक ही चीज ध्यान से सुन लीजिए, अगर कोई व्यक्ति सम्मान की चाह करता है तो मर्यादा का पालन करे, और अगर वह मर्यादा का पालन नहीं करेगा तो हर कदम, हर दिन, हर पल वह अपमान का पात्र बनेगा। ये चैलेंज है और गारंटी हमारी। पहले मर्यादा को फॉलो करो। हम क्या चाहते हैं? मान तो हमें मिल जाए, मर्यादा हम पालन नहीं करें। सड़क पर चलोगे तुम उल्टा सीधा गाड़ी चलाओगे तो पिटोगे। सड़क पर जाकर के वस्त्रहीन होके घूमोगे तो बहुत डंडे पड़ते हैं, पड़ते हैं नहीं? पहले मर्यादा फिर मान। आजकल क्या है, सबकी सोच ये हमें सम्मान मिलना चाहिए। मिल सकता है क्या? घर में मिलेगा, पड़ोस में मिलेगा, रिश्तेदार में मिलेगा? नहीं। अगर तुम डिसिप्लिन को फॉलो करोगे तो कोई आपको उंगली नहीं उठाएगा। उठाएगा? भगवान कृष्ण ने ब्रजवासियों को ले जाकर गोवर्धन में पूजन कराया और यह संदेश दिया, प्रकृति ही हम सबके कृति को बदलती है। प्रकृति ही, कृति की डेफिनेशन रचना, जब प्रकृति के अनुरूप हम चलेंगे, प्रकृति की पूजा हम करेंगे तो क्या होगा? कृति, रचना ही बदल जाएगी। उदाहरण के तौर पर देखो, बारिश हो रही है, मौसम ठंडा है कि नहीं? क्या है? गर्म तो नहीं है? पक्की बात है। क्या बदला है? प्रकृति बदली, और प्रकृति बदली तो मौसम अपने आप बदल गया, वातावरण बदल गया। जो हमें गर्मी लग रही थी वो हमें आनंद की अनुभूति में बदल गया है। तो प्रकृति के अनुरूप चलने का नाम कृति की सुंदर रचना है। तो भगवान कृष्ण प्रकृति के सबसे बड़े पुजारी हैं और भगवान ने संदेश दिया है, सबसे पहले धरती बचाओ, दूसरा जल बचाओ, तीसरा पर्वत बचाओ, चौथा वन बचाओ, पांचवा सरोवर बचाओ, छठवां गायों को बचाओ, सातवां जो वन्य प्राणी है उनको बचाओ। यह प्रकृति बचेगी तो संसार बचेगा और प्रकृति उजड़ेगी तो संसार खत्म होगा, कोई रोक नहीं सकता। हम उस चीज पर बात कर रहे हैं। तो कई लोगों को लगता है कि यार ये brajraj ji maharaj ना व्यक्ति का विरोध करते हैं। मेरा व्यक्ति से तो आज तक कोई मन ही नहीं है, मुटाव ही नहीं है, इंटेंशन ही नहीं है मेरा व्यक्ति की जो, क्योंकि व्यक्ति को हम अपना मानते हैं, अब अपना मानते तो सुधार चाहते हैं सुधार हो जाए, पर भैया सुधार होने वाला नहीं है। क्यों? हमारे जीवन में जो फीडिंग है, फीड हो चुका है। एक बहुत अच्छी बात है, नेचर और सिग्नेचर नहीं बदलता है। क्या नहीं बदलता है? बदलता है क्या? आप जितने लोगों के साइन कराइए सबके साइन सिग्नेचर अलग होंगे, सबके अंगूठे भी अलग होंगे, होंगे ना? थंब भी अलग होगा, नेचर भी अलग होगा और सिग्नेचर भी अलग होगा। इसीलिए सुधार होने वाला नहीं है वहां। नहीं, क्या नहीं है? अब हमें सत्संग हमारा क्या करता है, ये हमारे स्वभाव को बदलता है।